नमस्कार दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से हमारे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत। मैं आपका दोस्त विवेक गोगना। आज हम चर्चा करने जा रहे हैं देवगुरु बृहस्पति के मार्गी होने की। देवगुरु बृहस्पति अपनी मीन राशि में 24 नवंबर 2022 दिन गुरुवार को सुबह चार बजकर छत्तीस मिनट पर वक्री से मार्गी होने जा रहे हैं। देवगुरु बृहस्पति शुभ प्लेनेट है। देवगुरु बृहस्पति के वक्री से मार्गी होने से वैसे तो सभी लग्न वालों को कुछ ना कुछ लाभ अवश्य होगा, लेकिन कुछ ऐसे लग्न हैं जिनको देवगुरु बृहस्पति के मार्गी होने से विशेष लाभ होने जा रहा है। उन्हीं लग्नों में से एक लग्न है जिसकी आज हम चर्चा करने जा रहे हैं, वह है मीन। यहां एक बात कहना चाहूंगा कि यह हमारी सारी चर्चा मीन लग्न के ऊपर आधारित है, ना कि मीन राशि के ऊपर। हाँ, लेकिन यदि आपके चार्ट में जहां जो फर्स्ट भाव है वहां पर बारह नंबर लिखा हुआ है, यदि चंद्रमा भी वहीं पर विराजमान है तब यह चर्चा आपके लिए है। अदरवाइज जैसे मैंने कहा कि यह पूरी की पूरी चर्चा मीन लगन के ऊपर आधारित है, ना कि मीन राशि के ऊपर। तो आइए जानते हैं मीन लगन वालों के लिए गुरु के मार्गी होने का क्या प्रभाव पड़ सकता है। लेकिन इस चर्चा को आगे बढ़ाने से पहले एक बार फिर आप सब दोस्तों से, मित्रों से कहना चाहूंगा, खासकर उन दोस्तों से जो पहली बार हमारे यूट्यूब चैनल पर आए हैं और इस वीडियो को देख रहे हैं, यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल का बटन दबाना ना भूलिए। जो भी वीडियो अपलोड करें यूट्यूब पर, चाहे वो वैदिक Astrology से रिलेटेड हो या फिर केपी या कस्पल इंटरलिंक थ्योरी के केस स्टडी जो समय समय पर हम आप दोस्तों के लिए अपलोड करते रहते हैं, आप उन्हें मिस मत करिएगा। इसी के साथ यदि आपकी भी कोई क्वेरी हो तो आप दिए हुए इस WhatsApp नंबर पर हमें मैसेज कर सकते हैं। फीस दोस्तों एप्लीकेबल रहेगी। तो चलिए आइए जानते हैं कि देवगुरु बृहस्पति के वक्री से मार्गी होने से मीन लगन वालों के ऊपर क्या प्रभाव पड़ सकता है। मीन लगन, मीन लगन के जातकों के लिए गुरु लग्नेश है और टेंथ कर्म भाव के स्वामी भी बनते हैं। ये आपके लग्न भाव में अपनी मीन राशि में वक्री से मार्गी होने जा रहे हैं। लगन जो है वो आपके व्यक्तित्व के बारे में जानकारी देता है। और टेंथ भाव क्या है? टेंथ भाव कर्म का, कीर्ति का, शक्ति, अधिकार, नेतृत्व, सत्ता, सम्मान पाना, सफलता, अधिकारियों से संबंध, व्यापार में सफलता, नौकरी में तरक्की, सरकार से सम्मान आदि की जो है जानकारी ये देता है। लगन भाव में गोचर करते हुए देवगुरु बृहस्पति फिफ्थ, सेवंथ और नाइन्थ भाव को भी दृष्ट करेंगे। फिफ्थ भाव क्या है? फिफ्थ भाव संतान, कला, मनोरंजन, बुद्धिमत्ता, स्टॉक मार्केट, अचानक धन संपत्ति का मिलना, सरकारी सहायता या मंत्री पद आदि की जानकारी देता है। सेवंथ भाव क्या है? Seventh prime house of marriage है, पद प्राप्ति है, व्यापार है, सामाजिक और पर, जो आधिकारिक प्रतिष्ठा है उसकी जानकारी सेवंथ भाव से मिलती है। नाइन्थ भाव क्या है? नाइन्थ भाव धर्म के बारे में बताता है, हमारी जानकारी या हमारी रुचि धर्म के प्रति कितनी होगी, पिता की हेल्थ के बारे में बताता है, उनसे संबंध कैसे रहेंगे उसके बारे में यह जानकारी देता है। हायर एजुकेशन का भाव है ये, लॉन्ग जर्नी इसी जो है भाव से देखी जाती है।
लग्न भाव में गोचर करते हुए गुरु 24 फरवरी 2023 तक शनि के उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र की यात्रा पर रहेंगे। उसके बाद गुरु बुध के रेवी रेवती जो नक्षत्र है उसकी यात्रा पर निकल पड़ेंगे। इसलिए आज के वीडियो में हम गुरु के गोचर की चर्चा 24 फरवरी 2023 तक ही करेंगे, मतलब कि जब तक गुरु शनि के नक्षत्र पर रहेंगे। शनि की बात करें तो आपके चार्ट में शनि इलेवंथ और ट्वेल्थ भाव के स्वामी बनते हैं। सतारह जनवरी तक जो है शनि आपके इलेवंथ लाभ भाव में गोचर करेंगे, उसके बाद ट्वेल्थ भाव में प्रवेश करे जाएंगे। इलेवंथ भाव लाभ भाव के अलावा और क्या क्या जानकारी देता है? ये हमारी इच्छाओं का भाव है, ये हमारी इच्छाओं की पूर्ति का भाव है, ये हमारी हेल्थ रिकवरी का भाव है। कार्यों में यही भाव हमें सफलता दिलाता है। ट्वेल्थ भाव क्या है? वो हमारे खर्चों का भाव है, हमारे हानि का भाव है, जेल का भाव है, दंड का भाव है, पार्टनर की हानि, इसी भाव से जो है जानकारी मिलती है। कोई ये सेवंथ भाव से सिक्स भाव बनता है। शादी में नुकसान, नौकरी का छूटना, अपने लोगों से अलगाव या लंबी यात्रा या फॉरेन सेटलमेंट, सारी जानकारी जो है ट्वेल्थ भाव हमें देता है। तो यदि हम 24 फरवरी 2023 तक मीन लगन वालों की बात करें तो गुरु के आपके लगन भाव में मार्गी होने से इस दौरान आप आत्मविश्वास से भरपूर जीवन जीते हुए अपने प्रयासों से सफलता और मान सम्मान प्राप्त करेंगे। इस समय आपको विशेष लाभ हो सकता है, आर्थिक लाभ हो सकता है, व्यापार में अच्छा धन लाभ हो सकता है, कारोबार का विस्तार हो सकता है। साथ ही आप कोई नया व्यापार शुरू करने की योजना बना सकते हैं। इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम करने वालों के लिए गुरु का इस समय जो गोचर है वो विशेष रूप से लाभकारी रहेगा। इस दौरान आपको रोजगार के दोस्तों कई अवसर, कई प्रस्ताव प्राप्त होंगे। मौजूदा जो जॉब है आपकी उसमें आपको प्रमोशन मिल सकता है, सैलरी में इजाफा हो सकता है, अन्य लाभ मिलने की भी संभावना है। साथ ही आपके सहकर्मी या आपके जो वरिष्ठ अधिकारी हैं उनके साथ आपके संबंध जो हैं वो अच्छे रहेंगे। इसके अलावा आपको अपने कैरियर के सिलसिले में विदेश जाने का सौभाग्य भी प्राप्त हो सकता है, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति शनि के नक्षत्र पर होंगे। शनि जो है वो ट्वेल्थ भाव का भी स्वामी है और देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि जो है नाइन्थ भाव पर रहेगी। इस दौरान आर्थिक रूप से धन का आना जाना लगा रहेगा। इस दौरान बोनस के रूप में भी आपको अतिरिक्त लाभ जो है वो मिल सकता है। लेकिन क्योंकि शनि ट्वेल्थ भाव का भी स्वामी है और जो खर्चा को भाव है, इसलिए खासकर सतारह जनवरी से लेकर 24 फरवरी के बीच जब शनि ट्वेल्थ भाव में एंटर करेगा और गुरु मतलब शनि के नक्षत्र पर रहेगा चौबीस फरवरी 2023 तक, आपके खर्चों में वृद्धि हो सकती है। ऐसे में आपको अपने खर्चों की कटौती करते हुए सही योजना बनाने की आवश्यकता होगी। दोस्तों बात करें आपके व्यक्तिगत जीवन की, तो यदि आप किसी लव रिलेशन में हैं तो यह समय आपके लिए अनुकूल रहने वाला है। अपने दोस्त के साथ आपके संबंध अच्छे रहेंगे, आप उनके साथ क्वालिटी टाइम एंजॉय कर सकते हैं। आप इवन की अपने जो रिलेशन है उसको शादी के बंधन में बदलने की भी ऊपर विचार कर सकते हैं। वहीं शादी योग्य जो लोग हैं उनकी शादी इस समय दौरान फिक्स हो सकती है और कुछ लोगों को विदेश से भी शादी के प्रस्ताव जो है इस समय आ सकते हैं, मिल सकते हैं। बात करें शादीशुदा जीवन की, तो जीवन साथी के साथ आपके संबंध इस समय दौरान अच्छे रहेंगे, लेकिन अहंकार के कारण कभी कभार कुछ समस्याओं का आपको सामना करना पड़ सकता है। हालांकि इससे आपके रिश्ते पर कोई भी बुरा प्रभाव नहीं पड़ेगा और समस्याएं जो है जल्द ही सुलझ जाएंगी। परिवार के साथ अधिक समय बिताने का आपको इस दौरान मौका मिलेगा।
बात करें हेल्थ की, तो हेल्थ के दृष्टिकोण से जो मार्गी गुरु का मीन राशि में आपके लगन भाव में गोचर हो रहा है, उससे आपको कोई बड़ी हेल्थ समस्या जो है, परेशानी जो है खड़ी नहीं होगी इस दौरान। यानी इस दौरान आपकी हेल्थ अच्छी रहेगी। बल्कि यदि कोई पहले से हेल्थ संबंधी कोई दिक्कत परेशानी चली आ रही थी, उससे भी इस दौरान आपको छुटकारा मिल जाएगा। तो दोस्तों ये थी जानकारी मार्गी गुरु की मीन लगन के जातकों के बारे में। जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट बॉक्स खुला है, आप अपने विचार वहां पर रख सकते हैं। और जल्द ही मिलते हैं एक और नई जानकारी को लेकर। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।